पूरे एक माहा तक चलेगा लेकिन सुरुबात आगरा के किरावली विधान सभाथ छेते से मानने राष्टियों पाएते जन चौजी जी करेंगे एक हला बोल धावा बोल है इसकी शुरुआत यहां से और यह पूरे उत्र प्रदेश में एक महिने तक यह हमारा आंदूलन चलेगा यही है जैसे कि दो तारी को दो माई को आंदी तूफाना आया था उसका आस तक गरीब किसानों में कहीं कोई मुआपजा नहीं मिला हुने और यह विजली की दरें जिस तरह से बढ़ाए गी पहले दो से शाट रुपे थी अब लगातार उसमें बिर्दी की जारी अब तीन 2800 रुपे अगर जिस परिवार से जाएगी बिजली के लिए तो वो परिवार अपने बच्चों के प्रत क्या उसका रहेगा कैसे बच्चों को पढ़ाएगा कैसे अपने परिवार का पालन करेगा यह सारे बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं जो उस दिन तेरे तारी को हमारी पार्टी हमारे राश्य उपादिजी उठाएंगे उसके बाद पूरे एक महने तक 12 अगस्त तक हमारे अंदोलन जारी रहेंगे हर सब इस्टेशन पर जो 33 वटे 11 की विए के इस्टेशन है उन पर सब बहुत सब्सक्राइगा बिजली का भी होगा गरी परिवार हैं जहां दोबारा से जो कर्च उनके माफ कुए थे उनको दोबारा से नोट वो भी मुद्दा रहेगा जिन परिवारों में जन्हान ही हुई थी जो आंदी तूफाना है तो उनको कोई मुआपजा नहीं मिला है वो भी एक मुद्दा रहेगा आगामी तेरे तारिक को जो आगरा में जेन चौधरी का जो कारिकरम हो रहा है उसमें हमारे पूरे महनत से और इस कारिकरम को तेरे के कारिकरम को सफल बनाएंगे और जेन चौधरी जी का आगरा आगवान के समय है बहुत जोड़दार अच्छा कारिकरम होगा और आगरा से इत्यासिक एक संदेश जाएगा जैन चौधरी का जो पूरे उत्तरपदेश में ये गूरियागा के बास्तर में किसानों की समस्थाओं को लेकर के रावलोट जिस तरीके से अपनी बुन्यादी सवानों को लेकर के हमेशा से सुलू से जो लड़ाई लड़ी है और वो एक इत चपरोली ये मिनी चपरोली दूसरी चपरोली आगरा से एक जैन चौधरी राश्टी उपाद्यक्ष है वो यहां से अपना एक ऐलान करेंगे किसानों के हिस्त में और वो बड़ा च्छा पूरे प्रदेश में देश में संदेश जाएगा